bollywood के महानायक Amitabh Bachchan के फैंस के लिए एक बुरी खबर सामने आ रही है। अभिनेता Hyderabad में फिल्म Project K की शूटिंग कर रहे थे, इसी दौरान वे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। एक एक्शन सीन के दौरान उनकी पसलियों में चोट आ गई है। हादसे के बाद फिल्म की शूटिंग रोक दी गई। अभिनेता Hyderabad में उपचार के बाद मुंबई अपने घर लौट चुके हैं और उन्होंने अपने ब्लॉग पर इस बात की जानकारी दी है। बता दें कि Amitabh Bachchan ने अपने ब्लॉग में लिखा है कि Hyderabad में Project K की शूटिंग के दौरान एक्शन सीन शूट किया जा रहा था। पसली की कार्टिलेज टूट गई और दाईं पसली के इसकी मांसपेशी में भी चोट आई है। शूटिंग को रद्द कर दिया गया है और पट्टी बांधी गई है और इलाज चल रहा है। बिग बी ने आगे लिखा कि Hyderabad के एआईजी अस्पताल में स्कैन भी हो गया है। काफ़ी दर्द हो रहा है, हिलने झुलने में काफ़ी तकलीफ हो रही है, सांस लेने में भी काफ़ी दिक्कत आ रही है। इस दर्द के लिए मुझे कुछ दवाएं दी गई हैं, ठीक होने में अभी कुछ हफ्ते लगेंगे। एक्टर ने अपने ब्लॉग में आगे लिखा कि जब तक मैं पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाता तब तक के लिए शूटिंग बंद कर दी गई है। मैं जलसा में आराम कर रहा हूँ, ज़रूरी कामों के लिए ही थोड़ा बहुत चलूँगा, लेकिन बाकी आराम ही कर रहा हूँ और लेटा ही रहता हूँ। मेरे लिए ये कहना काफ़ी मुश्किल है, पर मैं जलसा के गेट पर अपने चाहने वालों से नहीं मिल पाऊँगा तो वो ना ही आए। आप उन लोगों को भी ये बात बता दें कि जो जलसा तक आने की योजना बना रहे हैं, इसके अलावा बाकी सब ठीक है। बता दें कि Amitabh Bachchan की फिल्म Project K एक एक्शन फिल्म है। इसके नाम अश्विन ने डायरेक्ट किया है और फिल्म में Amitabh Bachchan के अलावा दीपिका पादुकोण और प्रभास और दिशा पाटनी लीड रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म अगले साल 12 जनवरी 2024 को रिलीज की जाएगी। वेल, इस जानकारी में फिलहाल इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन पे ज़रूर कर, क्लिक कर लें। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। एक वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें।